तो आज का जो टॉपिक है that is about the new pluralism and new functionalism in political sociology. हम सब जानते हैं, हमारे लिए एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग की बात है कि जैसे जैसे कोई सब्जेक्ट डेवलप करता है, आगे बढ़ता है, उसके अंदर वो डिबेट्स जो आगाज़ में उसमें शामिल होती हैं वो वक्त के साथ साथ उसमें नई डेवलपमेंट्स होती हैं। ये डेवलपमेंट्स बाज़ औक़ात उन फ़िलासफ़र्स, उन थिंकर्स की वजह से होती हैं जो अपना रोल प्ले करते हैं। बाज़ औक़ात वो स्कूल ऑफ थाट्स जो सब्जेक्ट मैटर पर नज़र रखे हुए होते हैं, वो स्कूल ऑफ थाट उसके अंदर फर्दर एडिशंस करते हैं ताकि एक तो सब्जेक्ट की रेलिवेंसी रहे, सब्जेक्ट की इम्पोर्टेंस जो है उसमें इजाफ़ा हो, और दूसरी बात यह है कि वो मज़ामीन जो इंसानों के साथ मुतालिक होते हैं, उनके रवैयों से मुतालिक होते हैं, उनके एक्शन से मुतालिक होते हैं, उनमें तो ये नामुमकिन बात है ना कि डेवलपमेंट्स ना हो। जैसे जैसे इंसान की ज़िंदगी के तर्ज़ फ़िक्र में इम्प्रूवमेंट आती है, ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी नई डेवलपमेंट्स होती हैं, नई ईजादात हैं, कम्युनिकेशन के मॉडर्न मीन्स हैं, उस सब का इन्फ्लुएंस से माशरे में तब्दीली आती है। तो ऐसे ही स्कूल ऑफ थाट जो हैं वो भी अपने सब्जेक्ट मैटर में, अपने कंटेंट के अंदर नए टॉपिक्स को, नई डिबेट्स को, नए एरियाज़ को इंक्लूड करते हैं। तो आज की जो डिबेट है that is about the school of new pluralism. That school expands the pluralist stress on multiple bases of social action because pluralists believe in the importance of social actions. And the new pluralist school of thought, they actually talks about the full range of actors. यानी जैसे जैसे माशरे में तब्दीलियाँ आती हैं वैसे वैसे एक्टर्स के नंबर भी इंक्रीज़ होते जाते हैं। जैसे पहले किसी एक वक्त के अंदर माशरे के अंदर दो बुनियादी क्लास की बात होती थी, इकोनॉमिक बेसिस पर बात होती थी, वो जिनके पास ज़्यादा दौलत है या वो जो गुरबा हैं। लेकिन जो न्यू प्लूरलिज्म के बिलीवर्स हैं उन्होंने ये बात की कि जैसे जैसे स्ट्रक्चर एक्सपेंड कर रहा है वैसे वैसे सिस्टम की जो सेंसिटिविटी है वो भी तब्दील हो रही है, और इसके साथ साथ जो सोशल एक्शन है, जो माशरे के अंदर होने वाले अवामिल हैं, उन सब के अंदर जिस तरह से कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ रही है।
कॉम्प्लेक्सिटी किस सेंस में कि देखिए, पहले अगर दो क्लासेस थीं, एक वो जो उमरा थे और एक वो जो लोअर क्लास थी, उनका आपस में टकराव था, लेकिन अब वो क्लासेस एक्सपेंड हो गई। अब अगर जो अमीर हैं उनमें भी कुछ बहुत अमीर हैं, कुछ उसके बाद कुछ निचली सतह पर आ जाते हैं, इवन इमारत के लिहाज से। फिर ऐसे ही जो मिडिल क्लास है उसके अंदर भी मुख्तलिफ़ क्लासेस राइज़ होना शुरू हो गई। जो गुरबा हैं उनमें गुर्बत की एक तो लकीर के नीचे वाले अफराद को एक गुरबा की क्लास कंसिडर किया जाएगा, लेकिन उसमें से भी आगे बहुत सारी तकसीम है। तो माशरे में जो हमारे सोशल एक्शंस हैं, जो हमारे रवैये हैं, उन सब के पीछे ये सब अवामिल कारफरमा होते हैं। यानी हमारे पास क्या ज़राए हैं, हमारी ज़िंदगियाँ कैसे गुज़र रही हैं, और रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर जो उतार चढ़ाव हैं, ये सब न्यू प्लूरलिज्म का टॉपिक कंसिडर होते हैं। ऐसे ही अगर हम ये देखें कि स्कूल ऑफ थॉट के ऊपर भी बाज़ एतराज़ात किए जाते हैं। मसलन एक एतराज़ जो है वो है कि रेंज ऑफ एजेंसी क्या है। रेंज ऑफ एजेंसी से मुराद क्या होगी? देखिए, अफराद जो एक ख़ास ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं वो अपने ग्रुप के मुफादात के लिए क्या कर सकते हैं, क्या करते हैं। बाज़ औक़ात वो मुस्बत रद्द अमल का मुज़ाहिरा करते हैं, बाज़ औक़ात वो रद्द अमल मनफ़ी की कैटेगरी में चला जाता है। जैसे हमारे इर्द गिर्द, हमारे माशरे के अंदर हम सुनते हैं कि वुकला के ग्रुप्स हैं, डॉक्टर्स के ग्रुप्स हैं, असातिज़ा के ग्रुप्स हैं, ट्रेड यूनियंस हैं, बाज़ औक़ात मज़हबी जमातों के भी ग्रुप्स होते हैं। तो ये सारे ग्रुप्स मिलकर और बाज़ औक़ात अपनी अपनी अलहदा शनाख्त के ज़रिए कुछ ऐसे रवैयों पर कारफरमा हो जाते हैं जो अथॉरिटी को, रियासत को, हुकूमत को चैलेंज करते हैं। फिर इसके साथ ही हमें एक और चीज़ पर भी तवज्जो देनी है कि जो जो new pluralist school of thought है और इसके साथ साथ एक और स्कूल ऑफ थॉट जो न्यू फंक्शनलिस्ट कहलाते हैं, इनके अपने अपने ओरिजिनल सोर्सेज हैं। They have their origins. Like the pluralist school of thought has now converted into new pluralism. ऐसे ही जो फंक्शनलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट था वो अब न्यू फंक्शनलिस्ट में कन्वर्ट होता चला गया, लेकिन इनके पास अपनी हिस्ट्री है, इनके पास अपनी लेगेसी है।
यानी जो प्लूरलिस्ट हैं, अगर वो बात करते हैं कि they have their origin, they have their questions regarding that who rules, who can rule, यानी पावर के लिहाज से, गवर्नमेंट के लिहाज से भी तो क्वेश्चंस है ना, कौन हुकूमत बनाएगा, कौन रूल करेगा, इन सब सवालों के जवाब जो हैं वो हमें बहुत सारे फ़िलासफ़र्स अपने अपने अंदाज से देते चले आए और उनके ऊपर तनकीद भी हुई। लेकिन जैसे जैसे सिस्टम आगे बढ़ता चला गया, ये डिबेट जो है ये आज के मॉडर्न ट्रेंड की तरफ आती चली गई कि आज जो इक़्तिदार है, आज जो पावर है, असल में वो लोगों के पास कैसे पहुंची, किन लोगों के पास है। लोगों को आहिस्ता आहिस्ता वोट का हक मिला, आहिस्ता आहिस्ता जमहूरियत मुस्तहकम हुई। तो ये एक सिलसिला है जो चलता चला आ रहा है और हमें वो नज़र आता है। और ये सिलसिला आज किस कहाँ तक पहुँच गया, जहाँ पर स्ट्रक्चर्स की बात होती है, कल्चर की बात होती है, इकॉनमी है और इंटरडिपेंडेंस है। यानी आज अगर हुकूमत का निज़ाम है तो उसकी अपनी एक पहचान है, उसकी अपनी एक शक्ल है। ऐसे ही कल्चर कहाँ से स्टार्ट हुआ, सकाफ़त आज पॉलिटिकल कल्चर में कन्वर्ट हो गई। तो ये सब वो टॉपिक्स हैं जो with the passage of time आगे की तरफ बढ़े और इससे इल्मी और फ़िक्री तरक्की जो हुई है वो Political Sociology को उसने स्ट्रेंथन किया है। और प्लूरलिज्म का जो थ्योरेटिकल ओरिएंटेशन थी, वहाँ से गुज़रते हुए आज ये सिस्टम, आज ये स्कूल ऑफ थॉट जो है वो बाकायदा तौर पर हुकूमत, हुकूमती कारकर्दगी और अदारों की डिबेट पर बहस करता हुआ हमें नज़र आता है। ऐसे ही जो न्यू प्लूरलिज्म है, इसके अंदर अगर हम देखें तो ये स्ट्रक्चरल फाउंडेशन के साथ साथ ह्यूमन एक्शंस की बात करता है, इंसानी रवैयों के ऊपर इसका जो गहरी नज़र है वो हमें नज़र आती है। और फिर इन सब के मिलने से, इस सारी बहस के आगे बढ़ने से आज की जो Political Sociology है वो स्ट्रक्चरल और सिस्टमेटिक डिटर्मिनेशन की बात करती है और उन डिटर्मिनेंट्स की डिबेट को आगे लेकर एक और स्कूल ऑफ थॉट चलता है और वो कहलाता है new functionalism. Functionalism is actually a complement to pluralism, as if there are multiple factors with, <clears throat> with the, with the responsibilities on part of each of them which they fulfill for the common good of collective whole.
अब फंक्शनलिज्म में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है? सबसे ख़ास जो बात है स्कूल ऑफ थॉट के अंदर कि ये कॉमन गुड की बात करता है, कलेक्टिविटी की बात करता है। हालांकि अगर देखा जाए तो बहुत से जो आगाज़ से लेकर आज तक के जो फ़िलासफ़र्स थे उन्होंने इज्तिमाई माशरे की बात की, लोगों की बेहतरी की बात की, लेकिन वो आइडियलिस्ट कहलाए। लेकिन आज का जो न्यू फंक्शनलिज्म है, although it has a very good impact, but that is not like the pluralist school of thought, because pluralist school of thought, they talk about culture, economy, but the functionalist, they have their own common area, common interest, and that is the talk on the uh, collective action and collective good. So उनकी अपनी limitations हैं, pluralist school of thought की अपनी limitations हैं, लेकिन इन दोनों की वजह से Political Sociology की जो एकेडमिक ग्रोथ हुई है, जो इसके हवाले से नए मौज़ूआत आए हैं, वो ज़ाहिर है इस सब्जेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं।